जनमेजय का सर्पमेघ यज्ञ। एक बार राजा परीक्षित किसी तपस्वी आर्षि का अपमान कर देते हैं। आर्षिवर क्रोधित हो उन्हें सर्पदंश से मृत्यु का श्राप दे देते हैं। बहुत सावधानियां रखने के बावजूद आर्षिवाणी अनुसार एक दिन फूलों की टोकरी में कीड़े के रूप में छुपे तक्षक नाग के काटने से परीक्षित की मृत्यु हो जाती है। जब राजा परीक्षित के पुत्र जनमेजय, पांडव वंश के आखिरी राजा, को पता चलता है कि सांपों के राजा तक्षक नाग के काटने से उनके पिता की मृत्यु हुई है, तो वे प्रतिशोध लेने का निश्चय करते हैं। जनमेजय सर्पमेघ यज्ञ का आह्वान करते हैं, जिससे समस्त पृथ्वी के सांप एक के बाद एक हवन कुंड में आकर गिरने लगते हैं। सर्प जाति का अस्तित्व खतरे में पड़ी डीडीएचता देख तक्षक नाग सूर्यदेव के रथ में जा लिपटता है। अब अगर तक्षक नाग हवन कुंड में जाता तो उसके साथ सूर्यदेव को भी हवन कुंड में जाना पड़ीडीएचता और इस दुर्घटना से सृष्टि की गति थम जाती। पिता की मृत्यु का बदला लेने की चाह में जनमेजय समस्त सर्प जाति का विनाश करने पर तुला था, इसलिए देवगण उन्हें यज्ञ रोकने की सलाह देते हैं, पर वह नहीं मानते। अंत में अस्तिका मुनि के हस्तक्षेप से जनमेजय अपना महाविनाशक यज्ञ रोक देते हैं। सार, बुरे कर्म का बुरा फल मिलना अटल है, नियति को कोई टाल नहीं सकता।